हलो दोस्तों आपका स्वागत है अविद अकेडमी द्वारा शुरू किये गए कोरोना वाइरस पर वीडियो सीरीज में यह वीडियो उसी सीरीज की एक अगली कड़ी है और हम इसमें चर्चा करने जा रहे हैं कि कोई वेक्ति अपनी तथा अपने परिवार के सदस्यों की सु को गिल्कुछ सटीक और आथेंटिक जानकारी मिल सके इसके अलावा हमने इस वीडियो के डिस्किप्शन में इस सीरीज के सारे वीडियो का लिंक दे रखा है आप उसे जरूर देखें ताकि आप इसका लाव उठा सके तो चलिए दोस्तों अब चर्चा सुरू करते हैं कि ह हम कैसे अपना तता अपने परिवार के सदस्यों का बचाव कर सकते हैं कोविड नाइंटीन से तो हम साधारन साउधानिया अगर बरतते हैं कोविड नाइंटीन के प्रती तो हम इसके संकर्मन से या इसके फैलाव के संभावनों को कम कर सकते हैं हमें नियमेत रूप से अच हाथ को रगड़ कर साफ करना चाहिए जिन लोगों को संक्रमन हो भी गया है वो भी पानी और साबुन से अपना हाथ बार बार धोएं तथा कहीं और जाने से बचें वो अपने आप को कॉरेंटाइन करें इसके अलावा अपने आप और किसी से जो खास रहा है या चीक रहा है क क्योंकि आपको जानकारी नहीं है कि कि किसको कोविड-19 का संकरमन हो गया है अपने आख को नाक और मुह को छूने से आप बचें आप ये सुनिश्चित करें कि आप और आपके आसपास के लोग अच्छे स्वसन अनुसाशन का पालन करें यानि कि रेस्परेटरी हाईजिन क पालन करें इसका मतलब है खांसी या चीक आने पर अपनी मुड़ी हुई कोहनी या टीशू से अपने मुह और नाक को धकना फिर इस्तमाल किये गए टीशू को तुरंद ही धके कच्रा पात्र में डाल दें या फेक दें यदि आप अस्वस्त महसूस करते हैं तो घर पर रह हैं यदि आपको बुखार खांसी और सांस लेने में कटनाई है तो चिकित सा पध्यान दे यानि कि डॉक्टर को कॉंटेक्ट करें इस तरह हम अपना तथा अपने परिवार के सदस्यों की कोविड नाइंटीन से सुरक्षा भी कर सकते हैं तथा इसके फैलने पे अंकुष भी लगा सकते हैं और हुमन चेंड जिसके चलते यह फैलता है एक वेक्ति दूसरे वेक्ति तक उसको भी तोड़ सकते हैं तो दोस्तों हमें उमीद है कि आपको हमारा वीडियो में दी गई जानकारी पूरी टरस समझ में आगई होगी अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक करें तथा जादा से जादा शेयर करें कमेंट बॉक्स में आपने question ligger भेजैं कमेंट करें और यदि आपने अभी तक हमारा channel subscribe नहीं किया है तो प्लीज subscribe करें और bell icon दबाना ना भूलें अपको हमारा इस series का latest video लगतार मिलता रहे तो दोस्तों सुरक्षित रहें स्वस्त रहें